अगर आपको भी बिना किसी तैयारी के कुछ हेल्दी-टेस्टी और झटपट से बनाना पड़े तो आप क्या बनाना चाहेंगे? तो चलिए आज ऐसी एक रेसिपी दो कच्चे आलू से बना के तैयार करते हैं, जो कि एकदम सॉफ्ट, स्पंजी और जालीदार बन के तैयार होगा और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आलू से इडली मिनटों में बन के तैयार हो जाता है और इसको बनाने के लिए आपको पहले से कोई भी तैयारी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसके साथ परोसने के लिए बनाएंगे एकदम तीखी टेस्टी सी चटपटी सी चटनी। इसके साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया लगता है। आज सुबह संडे का दिन है, नोएडा का मौसम बहुत ही बढ़िया हो गया है, मतलब बारिश हो रही है और गर्मी बहुत ही कम हो गया है। आपके वहाँ मौसम कैसा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे जो इडली है उसका बैटर बना के रेडी कर लिया है। तो एक कप सूजी और एक कप दही को पहले मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम लेंगे दो कच्चे आलू। आलू को छील के रफली हमें काट लेना है और काटने के बाद इसे दो से तीन पानी हमें अच्छे से धो लेना है। इसे ना एक इंच अदरक के टुकड़े और दो से तीन हरी मिर्च के साथ बढ़िया से पीस के एकदम इसका स्मूथ हमें पेस्ट रेडी कर लेना है। तो इसको पीसते समय मैंने इसमें पानी नहीं मिक्स किया था। अगर आपको पीसने में दिक्कत हो ना तो आप इसमें एक से दो चम्मच पानी डाल सकते हैं, पर ज़्यादा पानी मत डालिएगा। और इसको पीसने के बाद इसे भी मैंने सूजी और दही वाला जो बैटर रेडी किया था उसमें मिक्स कर दिया है। एक बार अच्छे से इसे हमें मिला लेना है और इस बैटर को ढक के हम कम से कम दस से बारह मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि इसके अंदर जो सूजी है वो अच्छे से फूल जाए। इतने देर में जो हम चटनी है उसे बना के रेडी करेंगे। तो आज हम बनाएंगे Red Chutney, जो बहुत ही आसानी से बन जाता है, काफ़ी हटके रेसिपी है, बहुत ही आसानी से मात्र पाँच मिनट में बन जाएगा। और आप इसे न केवल इस इडली के साथ बल्कि किसी भी तरह के इडली के साथ, डोसे के साथ, अप्पे, अप्पम, बड़ा, यहाँ तक कि आप इसे रोटी, पूरी, पराठा और अगर आप मतलब लंच या डिनर में कोई सब्जी नहीं बना पाए हैं ना तो आप इसे दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने पैन में दो चम्मच तेल गरम किया है। पंद्रह से बीस लहसुन को हल्का सा भूनने के बाद एक मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने इसमें थोड़ा सा भूना है। प्याज को बहुत ज़्यादा इसे लाल नहीं करना है, हल्का सा मैंने प्याज को सॉफ्ट कर लिया है। फिर इसमें डाल दिया है आठ से दस लाल मिर्चें। ये कम तीखी वाली जो काश्मीरी लाल मिर्च होता है वो डाला है मैंने। तीखी वाली लाल मिर्च ले रहे हैं तो आप थोड़ा सा कम मात्रा में लीजिएगा। इसे भी प्याज के साथ चलाते हुए एक से दो मिनट तक भून लेना है। फिर हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर। टमाटर को बारीक काट के मैंने लिया है और इसे इसके साथ ही मैंने इसमें एक टुकड़ा इमली का भी डाला है। अब हमें अच्छे से इसे चलाते हुए तब तक पकाना है जब तक ये टमाटर अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाएं। आप चाहें तो इसी समय इसमें नमक डाल सकते हैं जिससे टमाटर फटाफट से सॉफ्ट हो जाएंगे।
तो जब ये ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो इसे हमें नमक और थोड़े से पानी के साथ पीस लेना है। तो आधा टीस्पून मैंने इसमें नमक डाला है और एक चौथाई कप मैंने इसमें पानी डाल दिया है। एकदम बारीक पीस के इसका मैंने पेस्ट रेडी कर लिया है। अब हम इस चटनी में एक तड़का लगाएंगे। तो इसके लिए वापस से उसी पैन में एक से दो चम्मच तेल को अच्छे से हमें गरम कर लेना है। इसमें राई डाल देंगे आधा टीस्पून और एक चम्मच मैंने उड़द की दाल और थोड़ा सा इसमें एक चौथाई टीस्पून जितना हींग डाला है। आठ से दस करी पत्ता भी डाल देंगे। इसे थोड़ा सा चलाते हुए तड़के को भून लेना है। फिर इसके अंदर हमने जो चटनी रेडी किया था वो डाल देंगे और इसे दो मिनट तक चलाते हुए हमें भून लेना है, जब तक कि किनारों से तेल ना अलग होने लगे। तो बस दो से तीन मिनट तक इसे हमें भून लेना है। इससे चटनी और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। तो जो इसके अंदर जो कच्चापन है ना वो निकल जाता है और ये चटनी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ये बहुत ही आसानी से Red Chutney बन के तैयार हो गई है। अभी हम इसको एक तरफ रख देंगे और बैटर को चेक करेंगे। बैटर को रखे हुए दस मिनट हो गया है। अगर आपको ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा लगे तो आप इसमें थोड़ा सा इस समय पानी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे आठ से दस करी पत्ता को बारीक काट के, दो से तीन हरी मिर्च को मैंने इसमें बारीक काट के डाला है और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा टमाटर और थोड़े से प्याज को बारीक बारीक चॉप करके इसमें डाला है। वैसे ना आप बिना इसके भी इसको बना सकते हैं या फिर आप इसमें ना अपनी पसंद की सब्जियां ऐड कर सकते हैं, जैसे आप शिमला मिर्च या गाजर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इसमें टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा मैंने नमक ऐड किया है। अब सब चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है। तो ये जो इडली है ना, इसे आज हम इडली मोल्ड में नहीं बना रहे हैं, इसे हम प्लेट में बनाएंगे। मतलब बहुत ही आसानी से बन जाएगा। हर किसी के पास इडली मोल्ड होता भी नहीं है। तो पहले इसे मिक्स करके एक तरफ रखेंगे। इसमें एक स्पेशल तड़का लगाएंगे जिससे इसका स्वाद काफ़ी बढ़ जाता है। तो इसके लिए एक चम्मच तेल में चने की दाल, उड़द की दाल, राई डाल के पहले अच्छे से भून लेंगे। इस तरीके से तेल का तड़का लगा के बनाएंगे ना तो इडली बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट भी बनेगी। साथ में इसमें जो ये दालें हमने डाली है ना, इससे बहुत ही अच्छा सा क्रंची स्वाद आता है इडली में। तो आप इसमें इस तरीके से तड़का डाल के ही बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो तड़के को अच्छे से बैटर में मैंने मिक्स कर दिया है। अभी हम इसको एक तरफ रखेंगे। गैस पे मैंने देखिए कढ़ाई रखा है, इसमें तीन से चार गिलास पानी हम गर्म होने के लिए रखेंगे। तो अगर आप चाहें ना तो जो इडली का मोल्ड होता है ना, उसमें भी आप इसको बना सकते हैं। आज हम इसे कढ़ाई में और प्लेट में बनाएंगे। तो आप कोई भी इस तरीके का प्लेट ले सकते हैं। मेरे पास ये चौकोर प्लेट था, तो इसमें हल्का सा तेल लगा के इसे चिकना कर लेना है। आप कोई भी गोल कटोरी या गोल प्लेट भी ले सकते हैं। अब बैटर में हम एक टीस्पून डाल देंगे इनो। इनो के जगह पे आप बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। एक से दो चम्मच पानी डाल के इसे अच्छे से हल्के हाथों से ही मिलाइएगा।
तो जैसे हम इसमें इनो डालेंगे ना, ये बैटर फूल जाएगा। इससे हमारी इडली एकदम फुली फुली और एकदम स्पंजी बनती है। तो जो प्लेट हमने ग्रीस करके रखा था उसमें एक से दो बड़े चम्मच इस बैटर को डाल देंगे। प्लेट को पूरा ऊपर तक नहीं भरिएगा, क्योंकि जब हम इसे पकाएंगे ना तो ये थोड़ा सा फूल के ऊपर तक आएगा। तो देखिए पानी में जैसे ही उबाल आने लगेगा ना तो प्लेट को हम इस पर रख देंगे और इसे ढक के हाई फ्लेम में ही हमें 10 मिनट के लिए पका लेना है। तो बस 10 मिनट में हमारी जो इडली है बन के रेडी हो जाएगी। तो 10 मिनट के बाद गैस बंद करेंगे और इस प्लेट को हमें निकाल लेना है। इडली को जब पूरी तरीके से ठंडा हो जाए ना तभी आप इडली मोल्ड से बाहर करिएगा, इससे बहुत ही आसानी से निकल जाएगा और बिल्कुल भी टूटेगा नहीं। तो यहाँ पे मैंने इसे निकाल के थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया था। चाकू की मदद से हल्का सा साइडों पे इसको घुमाएंगे और बहुत ही आसानी से ये निकल जाता है। एकदम जालीदार और एकदम सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है ये। मतलब आप देख के ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना सॉफ्ट और जालीदार बन के तैयार हुआ है। तो बस इसी तरीके से मैंने यहाँ पे दो बैच में इसे बना के रेडी कर लिया है। और जितना बैटर हमने बनाया था ना उसमें मैंने यहाँ पे आठ आठ मतलब plate idli बना के रेडी किया है। तो अगर आप इसे इडली मोल्ड में बना रहे हैं ना तो यहाँ पे आप 10 से 12 इडली बना के रेडी कर सकते हैं। इस तरह की रेसिपी के लिए आपको बहुत ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है और बहुत ही हेल्दी होने के साथ साथ स्वादिष्ट भी लगते हैं। तो जब भी मन करे ब्रेकफास्ट में बच्चों को टिफ़िन देना हो या लंच या डिनर में कुछ हल्का फुल्का खाना हो, मतलब कम मेहनत में कम समय में कुछ बनाना हो ना, तो आप इसे बना सकते हैं। तो पहले कभी आलू से इडली ट्राई नहीं किया ना तो एक बार इसे बनाइएगा। आप देख ही सकते हैं कि कितना जालीदार अंदर से एकदम सॉफ्ट और स्पंजी बना है, एकदम रुई जैसा सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। तो आप इसे कब ट्राई कर रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और साथ ही इसे फैमिली और दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और फिर ऐसी एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ मैं जल्दी मिलती हूँ। तब तक के लिए नमस्ते।